BrahMos अपने लॉन्च ट्यूब से बाहर निकलते ही अपनी नाक पर लगे रिएक्शन थ्रस्टर्स की मदद से खुद को हॉरिजॉन्टली रीपोजिशन करके अपने टारगेट की तरफ बढ़ती है। लेकिन इसी कैटेगरी की टोमाहॉक और कैलिबर जैसी मिसाइल्स हॉरिजॉन्टली टर्न होने के लिए अपने फिन्स का इस्तेमाल करती हैं। तो फिर BrahMos में इतना झमेला क्यों है? तो देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि BrahMos एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जिससे हाई वैल्यू एसेट्स को टारगेट किया जाता है। ऐसे में इसका स्टेल्थी होना बहुत जरूरी है। बस इसी स्टेल्थ के चक्कर में launch के तुरंत बाद इसे लो एल्टीट्यूड पर उड़ान भरनी पड़ती है ताकि ये एनिमी रेडार्स के पकड़ के बाहर रहे। अब पहले तो ये काफी भारी मिसाइल है, ऊपर से launch के समय इसकी स्पीड इतनी कम होती है कि इसे इतने हाई एंगल पर टर्न कराना फिन्स के सिलेबस के बाहर होता है, इसलिए इसमें रिएक्शन थ्रस्टर्स लगाए गए।